हेलो एवरीबडी तो आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ने जारे हैं दा शूर सिस्टम तो इसके पहले वाली वीडियो में हमने दा स्ट्रॉक्चर एंड दा कॉंशन ओफ प्लान वाला चैप्टर शूरू कर दिया था जिसमें हमने दा रूट सिस्टम के बारे में जाना था और रूट के बारे में और मॉडिफिकेशन अफ रूट के बारे में पढ़ा था तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या पढ़ेंगे दाशूर सिस्टम, तो शूर सिस्टम क्या होता है, शूर सिस्टम जो होता है, एरियल पार्ट ऑप दा प्लांट, एरियल मतलब यह हवा में होता है, यह तोर्स दा ग्रैविटी मतलब यह ग्रैविटी के ऊपर होता है, वे सब्सक्रांब देखे था राल यहां जो खनम मतुरा क्रपांध लिकाम ऑकर प Cry आते ह। दो खर आपब से ब्राओं अब वह स्वीं कैस्टेट बाओं मैं देखे publi कि आपान करें स्टेंब है इसमें क्या कह रहता है इसमें सबसे पहला है ब्रांच एक पेड में ब्रांच रहती हैं है ना तना सेकेंड है लीफs लीफs कॉमनली हर फेलड में प्रदम्ल कोड़ी से उम्यंड़ मईalyst isina यानि की बढ़्दी ठीक है और फ्लावर यानि की फूल और फूल मतलब तो यह सारी चीरज में होते हैं तो यह हमने शूर्ट सिस्टम के बारे में जान दिया यह जी चूर्ट सिस्टम क्या होता है अब हम मैं आपको इस डाइग्रांड के फूर बताऊंगी कि इसमें जो होता है बर्ड अब हमने इन सब के बार में जाने हैं तो अब हम लोगा शूर सिस्टेम में हम लोग क्या जानेंगी? अब हम लोग जानेंगे stem जो हम लोग ग्ली ब्रांच सब क्या होते हैं ठीक है तो चलिए उनके बारे में जानते हैं तो सबसे पहला है stem is the main part of the shoot system जो stem है वो main part होता है shoot system का ठीक है तो कि stem ही है जो जिसके अखर stem ही तो है जिसके ओपर ग्ली फराइज होगी new branches arise होंगी flower fruits सब चीज के पहला है stem जो है main part होता है second point है point from where leaves branches arise called node point पतलब जिस point से एक जैसे पुझे देखे है आप मैंने बनाया यह जो हमारा point है यह जो हमारा point है जहां से सारी leaves arise कर रही है ठीक है तो यह जो हमारा से सारी leaves arise कर रही है leaves हो सकती है branches हो सकती है fruit flower कुछ भी हो सकता है वो एक common node से ही arise करता है तो जिस point से वो arise करता है उसी को हम लोग node कहते है the common point from where are new leaves branches flowers fruit anything bird कुछ भी निकलेगा वो उसे हम लोग एक common point से निकलता है और उस common point को हम लोग क्या कहते है node क्या कहते है node कहते है ठीक है यह आपको याद रखना है मन में यह node होता क्या है point from where are leaf branch और new anything बलब जो bird जो भी है वो सब node से निकलता है ठीक है third point है reason between two node is inter node reason between two node मतलब दो node की distance को मतलब दो node है और उनकी बीच में दिस्टेंस है उसे हम लोग inter node जोते हैं इसे हम लोग inter node कहते हैं इसे हम लोग inter node कहते हैं ठीक है तो यह भी आपको याद रखना है it's important तो इसे को कहते है inter node तो हमने यह जाना कि इसे क्या होता है अब जो हम लोग जानेंगे वो है bird what is a bird bird क्या होता है तो सबसे पहले bird यह जो आप लेख रहें यह जो leaves है और इसमें छोटी-छोटी-छोटी-छोटी-छोटी को छराई दूआ है आप लोग तो वो जो है वो बर्ड होता है जिसमें से new leaf branches मतला वो जो bird है जैसे वो कली है तो वो उसका जो मन हभाव बन रहे है वो कहता है जैसे वो कहीं का कि वो कभी branch भी बन सकता है वो leaf भी form हो सकता है या फिर वो बन सकता है तो जैसे ये बर्ड जो है वो लीव व्रांचे सब चीज बन सकता है जो एक common plant में होता है तो इसे हम लोग axillary bird खेर रहे हैं इसे बर्ड क्याते हैं लेकि एक्सलरी बर्ड क्या है इसलिए axillary bird क्या रहे है क्योंकि axle एकसल मतलब होता है कि एक 90 degree का एंगल बनाना तो यह 90 degree के एंगल के बीच में होता है ह蒘 हटना यहां यह पे है स्टेम्प और यह पे लीक यह तो यह 90 degree का एंगल बीच में तो झीया है उसके जम भी तीम यह क्या है हमारा यह condensed shoot, यह condensed shoot होते हैं, क्योंकि इसले shoot कर रहे हैं, क्योंकि इसमें से कुछ भी बहार आ सकता है, it may can have leaf, branches, और anything which a common plant have, ठीक है, अब यह साथ हमने जाल रहा है, फिए stem से यह बीच वाला क्या है, यह stem है, तो इस stem से कितना कुछ हो रहा है, वो leaf arise हो रही है, यह bird arise हो रहा है, और भी इतनी सारी चिदराइज हो रही हैं, axillary bird, branches, node, internet, इतनी सारी चीज़े हैं, तो लेकिन इन सब process के अलाबा भी, जो stem है, वो और भी function करता है, टू, जैसे हमारी body में veins लगी होती हैं, circulation करने के लिए, वैसे ही, जैसे हमारी body में veins होती है, खाना पूरे body में transport करने के लिए, वैसे ही, आखिर stem में, जो है, stem को भी तो leaf को भी खाना चाहिए, सब जो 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 stem होती है, वो पूरे जो stem है, ये खाना बनाते है, leaf जो खाना बनाते है, फिर ये इनके अंदर भी veins होती है, है ना, तो इन लोगों भी खाना ठांसपोर्ट करना तो यह स्टेम पूरे जैसे जायें गवाएगा खाना फिर यहां देखेगा एक मूला तो प्रषाम हør जाबा उसलिए जो खाना मिलुक जाएगा फिर यहां तो ऐसे वे पूरे पेड को खाना देने का काम करता है ठीक है तो हमने इस दा शूर सिस्टम के बारे में इतना जाएगा नेक्स्ट वीडियो में हम लोग शूर सिस्टम के मोडिफिकेशन के बारे में जाइनेंगे तिल देन थांक्स वाचिंग दिस वीडियो